Hi guys, welcome back to my channel Prettyu, जहां आप देखते हैं videos related to beauty, videos related to fashion and videos related to reviews. और दोस्तों मैं हूं आप लोगों के साथ में Dolly. आज की हमारी जो वीडियो है ये online shopping के ऊपर है, क्योंकि गाइस बहुत सी बार क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें हम लोग ऑनलाइन ही बुलाते हैं। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं काफ़ी चीज़ें ऑनलाइन ही बुलवाती हूँ, क्योंकि बहुत सी बार क्या होता है कि लाइफ इतनी बिजी हो जाती है कि जा कर के सेलेक्ट करें उतना टाइम नहीं होता है। तो online shopping रहती भी काफ़ी बेस्ट ही है अगर आपके पास टाइम नहीं है तो। सो गाइस online shopping में आप क्या क्या चीज़ें अपने ध्यान में रख करके online shopping करें, क्योंकि बहुत सी बार हम बहुत सारी मिस्टेक्स कर देते हैं online shopping में। तो कौन कौन सी मिस्टेक्स जो है वो आपको नहीं करनी है, क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखना है online shopping करते समय। और दूसरी चीज़, अगर आप अपने लिए जैसे कपड़े सेलेक्ट करते हैं, अगर आपको आपके लिए शूज़ सेलेक्ट करना है, बैंगल सेलेक्ट करना है, अगर आपको अपने लिए रिंग सेलेक्ट करना है और आपको आपका size नहीं पता है, मेन इशू तो size का ही आता है। अगर आपको आपके लिए size नहीं पता है तो आज की वीडियो से आप ये भी जानेंगे कि किस तरीके से आप अपना size डिटरमाइन करें अगर आपको आपका size नहीं पता है तो, और किस तरीके से आप करेक्टली online shopping करें ताकि जो मिस्टेक्स आपसे होती है वो मिस्टेक ना हो। सो गाइज अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें। नीचे एक बेल आइकन का आइकॉन बना हुआ है, उसे प्रेस करके हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें। और आपको अगर मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और थम्स अप ज़रूर दीजिएगा गाइज, ये तो बनता है और ये हम लोगों के लिए एक मोटिवेशन होता है। इससे हमें पता चलता है, मुझे पता चलता है कि आप लोग मेरी वीडियो को पसंद कर रहे हैं, इसलिए एक लाइक और थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। So guys let's check out the video. हम सबसे पहले देखेंगे कि अगर आप आपके लिए कपड़े चूज़ करते हैं तो कपड़े चूज़ करने में हम सबसे पहली प्रायोरिटी हमारी पसंद को देते हैं कि कौन सा आप सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करते हैं, भले आप Amazon पे देखें, flipkart पे देखें, myntra पे देखें या किसी भी साइट पे जब आप देखते हैं तो उस साइट पर सबसे पहले आप यही देखते हैं कि अगर आप आपके लिए कोई भी एक ड्रेस चूज़ करते हैं या कोई भी एक कुर्ता चूज़ कर रहे हैं सपोज, तो सबसे पहले आप ये देखते हैं कि आपको पसंद कौन सा आ रहा है। तो आपको सबसे पहले आपकी पसंद देखने के बाद आपको सबसे पहले आपका size देखना चाहिए कि आपका जो size है उसमें क्या है। Size सेलेक्ट करने के बाद, और size अब आप कैसे सेलेक्ट करेंगे तो उसमें एक size चार्ट दिया होता है। तो size चार्ट में अगर आप कुर्ता सेलेक्ट कर रहे हैं तो कुर्ते सेलेक्ट करने के लिए सबसे पहले आप अपना जो ब्रश size है वो सिलेक्ट देखिएगा कि आपका जो ब्रश size है वो क्या आ रहा है, उस हिसाब से आप सेलेक्ट करिएगा। और वेस्ट size भी होता है उसमें आपका, तो ब्रस्ट और वेस्ट size दोनों को देख करके आप आपके लिए कोई भी एक ड्रेस है या कुर्ता है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
आफ्टर दैट सिलेक्शन आपको ये देखना होगा कि उसका डिटेल डिस्क्रिप्शन दिया होता है उस प्रोडक्ट के बारे में कि क्या उसका डिटेल डिस्क्रिप्शन है, उसका फैब्रिक क्या है, क्या मटेरियल है, क्या वॉश है, ठीक है। तो वो आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि बहुत सी बार अपन चाहते हैं कॉटन में और वो रेयॉन वगैरह में दे देते हैं, ठीक है। बहुत सी बार हम सिल्क में चाहते हैं पर वो सिल्क मिक्स कॉटन में दे देते हैं। तो जो फैब्रिक है वो फैब्रिक जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो फैब्रिक ज़रूर जाने कि कौन सा फैब्रिक है। उसके बाद एक चीज़ और देखिएगा कि उसमें दिया हुआ रहता है कि अगर आपको प्रोडक्ट पसंद आता है या नहीं आता है, अगर आपको प्रोडक्ट और आप उस प्रोडक्ट को रिटर्न करना चाहते हैं या कोई भी मिस्टेक हो जाती है उस प्रोडक्ट में आने में, तो आप उस प्रोडक्ट को रिटर्न करना चाहते हैं तो रिटर्न पॉलिसी उसके अंदर है या नहीं है, उसमें लिखा होता है, मेंशन होता है प्रोडक्ट के नीचे ही, तो वो ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अगर वो रिटर्नेबल है तो ही आप उसे सेलेक्ट करिएगा। और आप इतने श्योर हैं अगर कि नहीं ये प्रोडक्ट जो है वो आपको नॉन रिटर्नेबल भी चलेगा, दैट्स देन फिर इट्स ओके, बट ये चीज़ भी आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। मैं अपनी बात बताऊं तो अगर किसी भी प्रोडक्ट को मैं सबसे पहले देखती हूँ तो देखने के बाद सबसे पहले उसके रिव्यूज़ ज़रूर चेक कर लेती हूँ, क्योंकि रिव्यूज़ में आपको एक्चुअल पता चल जाता है कि जो size इसमें मेंशन की हुई है उस size से आपको प्लस वन size लेना है या प्लस टू size लेना है, वो भी दिया हुआ रहता है। साथ में ये प्रोडक्ट की क्वालिटी के बारे में भी रिव्यूज़ रहते हैं कि प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है वो जो मेंशन है वो है या नहीं है। सो गाइस इसलिए रिव्यूज़ चेक करना भी काफ़ी ज़रूरी होता है, तो रिव्यूज़ भी ज़रूर चेक करा करें। सो गाइस इसके बाद हम देखते हैं कि अगर आपको ऑनलाइन जीन्स आपके लिए लेनी है तो जीन्स लेने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि बहुत सी बार आपको यही लगता है कि जो आप जीन्स ले रहे हैं वो आपको फिट आएगी या नहीं आएगी, लूज़ होगी, क्या होगा। तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है जीन्स मेज़रमेंट के लिए कि आप किस तरह से आपका जो जीन्स का जो size है उसको खुद ही मेज़र करें और आप अपना मेज़रमेंट online shopping के लिए किस तरीके से सिलेक्ट करेंगे, उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। आप लोग चाहें तो मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि आपको अगर आपका size नहीं पता है और online shopping आपको करना है तो आप अपना size एक्यूरेटली उससे पता कर पाएंगे। सो गाइस जीन्स सेलेक्ट करने के लिए size तो हो गया, size सेलेक्ट करने के बाद आप उसका फैब्रिक, उसका मटेरियल, क्वालिटी ये सब चेक करिएगा। सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ रहता है, रिव्यूज़ ज़रूर चेक करिएगा और रिटर्नेबल है या नहीं है ये ज़रूर चेक करिएगा। और अगर आपको वो प्रोडक्ट जल्दी डिलीवर करवाना है तो उसकी डिलीवरी ऑप्शंस भी ज़रूर सेलेक्ट करिए। बात करते हैं हम अगर आप अपने लिए शूज़ सेलेक्ट करना चाह रहे हैं, क्योंकि शूज़ सेलेक्ट करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है कि क्योंकि क्या होता है, बहुत सी बार मेन इशू होता है आपके size का, सब कुछ खेल size का होता है। बहुत सी बार क्वालिटी तो ठीक है आपको पसंद आई नहीं आई, बहुत सी बार अगर बहुत कम प्राइस में आपको बहुत अच्छी चीज़ भी मिल जाती है तो आपको लगता है कि अगर इसकी क्वालिटी थोड़ी भी कम है तो अपन थोड़े समय पहन के चला लेंगे उसको, ये रहता है। बट सबसे मेन चीज़ होती है उसकी size की, तो size का इशू सबसे ज़्यादा रहता है। अगर size आपको प्रॉपर फिट नहीं आएगा ना तो आपको उसे रिटर्न करना ही होगा। सो गाइस, size के लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है कि किस तरीके से आप अपना शूज़ का जो size है उसको मेज़र करें online shopping के लिए, अगर आपको online shopping करना है। और तो उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप लोग मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स उसके लिए चेक कर लीजिएगा। उसमें मैंने पूरी मेथड बताई है कि आप किस तरीके से आपका जो size है उसको सिलेक्ट करें। Size सिलेक्शन के बाद आप ये ज़रूर देखिएगा रिव्यूज़ चेक करके कि उसका जो प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है वो कैसी है, जो डिस्क्रिप्शन में जो मेंशन चीज़ें हैं उस हिसाब से उसकी क्वालिटी है या नहीं। बहुत सी बार पिक्चर इमेजेस भी लोग बाग देते हैं तो पिक्चर इमेजेस से भी हमें समझ में आता है कि ये जो प्रोडक्ट है वो कैसा आया है और कैसा इसकी इमेज शो हो रही हैगी। तो ये जो दोनों इमेज है उन दोनों इमेज से ना आप कंपेयर ज़रूर कर सकते हैं कि, कि प्रोडक्ट कैसा बताया गया है और प्रोडक्ट कैसा डिलीवर्ड हो रहा है। तो ये दोनों चीज़ें आप उसमें कंपेयर कर सकते हैं, उसी से देख सकते हैं आप कि कैसी चीज़ है। नेक्स्ट चीज़ है, अगर आप अपने लिए जैसे साड़ी लेते हैं ना, तो साड़ियों में मेन सबसे बड़ा इशू ये आता है कि साड़ियों में जो उसमें जो वर्क होता है ना, बहुत सी बार वो बहुत अच्छा वर्क बताया होता है ऑनलाइन साइट्स पे कि ये बहुत कि ये ये ऐसी साड़ियाँ हैं, बहुत सुंदर सुंदर सी साड़ियाँ बताई जाती हैं, जो उसकी क्वालिटी है वो उतनी अच्छी नहीं है। तो आप क्या करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले ना आप रिव्यूज़ चेक करें कि review में क्या दिया हुआ है। review में बहुत सारी बार क्या होता है, उस जो प्रोडक्ट रिसीव हुआ है वो प्रोडक्ट का इमेज दिया होता है, तो इस इमेज में ना आप उसका वर्क देख सकते हैं कि उसका जो वर्क आया है वो कैसा आया है। रिव्यूज़ में ये भी मेंशन होता है बहुत सी बार कि जो प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी है। वैसे प्रोडक्ट रहता तो बिल्कुल सेम है, बट डिफरेंस उसकी क्वालिटी का आ जाता है। तो उसकी जो क्वालिटी आप ऐसे कंपेयर कर सकते हैं। दूसरी चीज़, डिस्क्रिप्शन में ना जो प्रोडक्ट का जो डिस्क्रिप्शन दिया होता है, अगर डिस्क्रिप्शन में काफ़ी चीज़ें मेंशन होती हैंगी तो आप उसमें से भी देख सकते हैं। और एक चीज़ और, उसमें नीचे क्वेश्चन आंसर दिया होता है कि आप अपने क्वेश्चंस उनसे पूछ सकते हैं अगर आपको कोई क्वेश्चन है उस बारे में तो। तो आप वहाँ पर भी आपका क्वेश्चन टाइप कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी इशू है उस प्रोडक्ट से रिलेटेड, कोई भी क्वारी है, आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप इजीली वहाँ पे पूछ सकते हैं। विद इन अ मिनट या विद इन अ आवर आपको उसका आंसर ज़रूर मिलता है। तो नेक्स्ट मूव करते हैं बैंगल्स पे ना। बहुत सुंदर सुंदर बैंगल्स आजकल ऑनलाइन साइट्स पर अवेलेबल हैंगे, बट देखने के बाद लगता है यार ये पता नहीं size फिट आएगा या नहीं आएगा। सबसे ज़्यादा इशू तो size का ही होता हैगा।
तो गाइज़ उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है कि किस तरीके से आप अपना बैंगल का size डिटरमाइन करें एक्यूरेटली अगर आपको online shopping करनी है तो। उसके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। उसकी पूरी प्रोसीजर है कि कैसे आप आपका size डिटरमाइन करेंगे और जो ऑनलाइन जो चार्ट दिया होता है उसमें आपको आपका size एक्यूरेटली मिल जाएगा, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो ये बैंगल्स का भी आपकी जो क्वारी होगी वो सॉल्व हो जाएगी इस वीडियो को देखने के बाद। सो, बैंगल्स के बाद हम मूव करते हैं। नेक्स्ट आता है आपका कि अगर आपको आपके लिए रिंग लेनी है ना, बहुत रिंग का क्या होता है, size का बहुत ज़्यादा इशू होता है कि क्या size होगा क्या नहीं होगा। बहुत सी बार हमें अपना size पता नहीं होता है, तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है कि आपको सबसे पहले आपका size डिटरमाइन करना पड़ेगा कि आपका जो size है वो क्या है अगर आपको ऑनलाइन परचेज करना है तो। तो आप उस वीडियो से जान पाएंगे कि आपका जो size है वो क्या है। फिर जब आप जाएंगे तो उसके बारे में पूरा डिस्क्रिप्शन दिया होता है, ये कौन से मेटल का है, क्या है, ठीक है, इसकी क्वालिटी क्या है, सब कुछ दिया होता है डिस्क्रिप्शन में, चेक करिएगा। फिर उसके बाद उसका जो size है उसको सिलेक्ट ज़रूर करिएगा। आप size अपना चेक करने के बाद तो कोई भी इशू ऐसे आएगा नहीं उसमें। सो गाइज ये थी हमारी online shopping किस तरीके से आप करेंगे, क्या क्या चीज़ों को आपको ध्यान में रखना हैगा। काफ़ी सारी वीडियोस मैंने इन पे बनाई हुई हैं, जो size का ही जो मेन सबसे ज़्यादा इशू आता है तो उसी पे मैंने काफ़ी वीडियोस बनाई हैं कि क्या क्या size आपको देख आपका होगा अगर आपको कोई भी शूज़ है, रिंग है, कोई भी चीज़ अगर आपको लेनी है तो। सो गाइज़ आई होप आप मेरी आज की वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी। अगर आप भी online shopping करना चाहते हैं तो कुछ चीज़ें हैं जिन्हें बिल्कुल आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा online shopping करने से पहले। और कोई भी आपकी क्वारी आती हैगी तो उस क्वेरी के लिए कैसे आपको सॉल्व करना है उस क्वेरी को, वो भी मैंने आपको बता दिया है। सो गाइज आई होप मेरी आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर मेरी वीडियो से आपको कोई भी हेल्प मिली हो तो वीडियो को एक लाइक और थम्स अप ज़रूर दीजिएगा और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि हमारी जो फैमिली है वो इसी तरीके से और आगे बढ़ती रहे। So guys, stay tuned, stay connected, be happy and thanks for watching.